यह नो बड़ी जल्दी बच जाते हैं चलिए कहता है आर इस असेल्स टेक्स आफिसर अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा यहाँ पर सरकारी इंप्लोई प्राइवेट इंप्लोई का कोई चक्कर निये हाउस पॉपर्टी का इनका में टेक्स देना पड़ेगा कहता है सर आर सेल्स आफिसर है जैपूर में ही ओन टू रेजिदेंशल हाउस फस्ट आ हाउस डेली में और कहता है कि इसके पास दो घर है हम फॉर्मिट भी बना लेते हैं और साथ के साथ करते जाएंगे ताकि आपको समझ में आता जाए आप ध्यान से बस देखते जाएगा और मैं पढ़ पढ़ के बताता जाओंगा दो घर हाउस है तो सीरी सी जवाब है सार सीरी सी बात है कि आपको कॉलम बना लेना चाहिए कितने कॉलम बनाना चाहिए दो आप कॉश्चन भी पढ़ते रहिएगा फिर मैं भी तो पढ़के बताऊंगा कहता है सर कहता है ही ऑंस टू रेजिडेंशल हाउस ह नमबर वन ह नमबर टू वह किसी का हैंड रेस का भी मैं आंसर लूंगा नहीं मैं बंद कर देता हूँ इसको ठीक है कहता है हाउस नमबर वन और हाउस नमबर टू दो घर है दा फास्ट हाउस डेली में है कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्टिड ओन इकत्यस बारा उननिस सो इक्यानवे में बन चुका था ये यानि बहुत पुराना घर है उननिस सो इक्यानवे में बन गया था सरी ये इस हैस बिन लेट आउट रेंट और इसको किराये पर भी दे रखा है इस घर को रेंट पर दे रखा है सर्ट और रेंट है तीस अजार रुपे पर मन कंपनी फोर its office और यह rent है 30,000 रुपए और अपने office के लिए खुद के business के लिए तो आपको याद होगा house property के अंदर मैंने बताया था rent residential हो चाहे commercial हो लेकिन खुद का वेपार करोगे तो वो house property का part माना नहीं जाएगा याद है आपको तो sir यह कहता है अपने office के लिए the second house जैपूर which was construct 2021 में बना has been occupied by him on residence यह अपने घर के लिए लेके चल रहा है he took a loan 9,000,000 रुपए का 14-2019 में अब यहाँ से बात आती है second house की first house की बात करें तो sir first house का कोई house property income नहीं है क्योंकि सवाल में कह देता है अपने office के लिए इसने ले रखा है और मैं मान के चल रहा हूँ कि यहाँ पर यही मालिक है इस office का तो कहता है company for its office के लिए इसने किराए पर दिया तो वो house property के अंदर taxable आता ही नहीं है तो इसलिए मैंने यहाँ cut कर दिया sir house number two कहता है second house के लिए इसने loan लिया sir कब loan लिया एक चार 2019 में sir कितने रुपे का loan लिया नौ लाग का अच्छा एक आठ को लिया एक आठ rate क्या था sir इसके उपर at the rate 8% का अभ्याज देना है the interest for the purpose of construction of his house entire loan outstanding बोलता है के भी या interest interest सारे अभी कोई भी नहीं दे सारा का सारा outstanding है तो यहाँ पर देखते हैं अब सबसे पहली बाद second house को पढ़िए एक बार कहता है the second house जैपिर was constructed on 13 constructed बन चुका है 13, 2021 यानि जो घर complete हुआ complete कब हो चुका है 13, 2000 तो पहला मेरा question आपसे यह है 13, 2021 में बना है मुझे pre construction period सबसे पहले निकालना होगा मैं अभी starting है new questions है इसके लिए मैं आपके सामने timeline बनाऊगा लेकिन बाद में फिर आपको खुद करना पड़ेगा यह तो सर कहने का मतलब घर जो complete हुआ वो सर complete हुआ 13, 2021 सर जो साल घर complete हुआ वो साल हमारा start कब हुआ होगा सर start हुआ होगा 14, 2020 और खतम कब हुआ होगा 31, 3, 2021 पहले इस बात को समझी है यानि सर 20 में start हुआ होगा और 21 में बन के तयार होगा समझ में नहीं आए तो मैं दुबारा बता देता हूँ मैं दुबारा बता देता हूँ एक बार एक बार बिल्कुल fair तरीके से करके white ले लेता है सर घर complete हुआ एक तीन दो हजार दो हजार 21 construction done इस date पे यानि सर इस date पे घर बन के तयार यानि सर जिस साल घर बन के तयार हुआ है उस पूरे साल का अगर मैं first date और end date को लूँ तो क्या बनेगा first date और end date इस पूरे साल को अगर मैं count करूँ तो क्या बनता है एक चार बीस और 31 ये बन रहा है जो साल हमारा घर बनके तैयार हुआ है लोन हमने लिया था एक आठ दो हजार उन्निस अब बताइए प्री कंस्रेक्शन पीरिड जो होगा वो कहां से कहां तक का होगा प्री कंस्रेक्शन पीरिड होगा वो कहां से कहां तक होगा कौन बताएगा प्री कंस्रेक्शन पीरेड कहां से कहां तक का होगा इस से लेके यानि 31-3 2020 क्योंकि भले ही गर कंप्लीट 20 में हुआ लेकिन उस साल का हमने इंटरस का डिड़क्शन यहां से हम काउंट कर लेते हैं कितने महीने होंगे तो सिंपल से सीधी साधी बात है सर अक्टूबर के महीने में यह अगस्ट के महीने में बना हमारा तो नई जून जुलाई अगस्ट हाँ तो आपका 2019 में कितने महीने बताएए 2019 में कितने महीने क्यों छे आप August, September, October, November, December कितने हो गया है? 5 महिने और 20 में कितने महिने? 12, 20 तो पूरा ही चला? 20 तो नहीं? मैं मार्च से नहीं चल रहा है, चलो मार्च से नहीं लेते हैं कोई बात में 19 और 20 देखें, 19 और 20 19 और 20 हमारा 21 साल चल रहा है 31, 2020 तक जाना कितने महिने हो गए टोटल? यानि यहाँ पर 8 महिने हमारे वो साल है जो कि pre-construction period होंगे clear? और अब pre-construction period का interest निकाल लेते हैं सर pre-construction period का interest कैसे निकालोगे? सर, pre-construction period का 9,00,000 into में कितने? 8 बटे में 100 और क्योंकि 8 महिने का है तो 8 बटे में 12 और क्योंकि 5 बार में बटेगा तो 1 बटे में 5 सर, यह हर साल 5 साले तक upcoming 5 येर तक हमें deduction मिलेगा तो इसमें बताईए क्या amount बन रहा है टूटल? जल्दी जल्दी फटा-फट कल्कूलेट करके बताईए क्या? 9600 ज्यादा होना चीए देख लो एक बार इतना ही बन रहा है 9 लाग का अपका अगर मैं 1090,000 90,000 को 5 से डिवाइड कर दे तो बारा, नहीं ज्यादा बनना चीए देखो सईशाए पक्का? चलिए अब ये वाला साल जो है ये वाला साल ध्यान दीजिएगा ये वाला जो साल है इस वाले साल का ब्याज पेमिट नहीं हुआ ये तो करेंट इयर के अंदर काउंट हो जाएगा तो करेंट इयर पूरे 12 महीने के लग जाएगे जो की 9 लाग होगा इंटू में 8 बाई 100 तो ये आजाएगा हमारा कितना? 72,000 रुपे तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे NAV की तो सर NAV क्या रहने वाला है? 0 अगर माइनस बात करूँ 24A की तो सर 24A क्या होगा? 0 लेकिन बात करूँ 24B का तो सर 24B का करेंट इयर का इंटरस बनता है हमारा कितना? 22,000 और साथ के साथ हमें मिलेगा pre-construction period का भी जो की है तो सर टोटल इंटरस का माइनस करना कितना मिलेगा? कितने? और यह हमारा आ जाएगा माइनस में loss आगे 81,600 loss from house property फटाफट से चेक करिए फटाफट चेक करिए समझ में आया दिया ने बता भी दिया 81,600 पूछ रहे हैं बाई जो बच्चे पूछ रहे हैं 1 by 5 क्यों आया? पहले तो पुरानी क्लास भी पेंडिंग होगी अभी बताया था pre-construction को एक बटा 5 से बाटेंगे झाल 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 झाल